हेलो दोस्तों, आज मैं आप सभी से शेयर करने वाली हूँ मात्र तीन चीज़ों से बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी swiss roll की रेसिपी। इसे बनाना तो बस चुटकियों का काम है, तो चलिए देर नहीं करते हैं और फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। इससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में दिए गए घंटे को ज़रूर दबाएँ ताकि मेरी आने वाली हर नई Video की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। swiss roll बनाने के लिए सबसे पहले दो पैकेट पाँच वाली हैप्पी हैप्पी चोको बिस्किट लेंगे। इसे पैकेट से निकालकर एक प्याला में रखेंगे। इसकी जगह पे आप कोई भी चॉकलेट वाली बिस्किट ले सकते हैं, लेकिन इसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में चॉकलेट होता है, इस वजह से मैं इसे इस्तेमाल करती हूँ। अब इसे मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लूँगी। आप देख सकते हैं सबको मैं तोड़ ली हूँ। इसके बाद बिल्कुल गर्मा-गर्म हम लोग आधा कप दूध डालेंगे। अब बिस्किट को भिगाकर पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे ताकि बिस्किट अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। बिस्किट को भिगाकर पाँच मिनट रखे हुए हो चुका है। अब इसे अच्छी तरह से हम लोग मिक्स कर लेंगे। मैं यहाँ पे मिक्सचर का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो किसी भी चम्मच से इसे अच्छी तरह मिक्स कर सकते हैं। ध्यान रखें इसे बनाते वक्त इसमें ज़्यादा दूध ना डालें, नहीं तो ये गीला हो जाएगा और swiss roll अच्छी नहीं बनेगी। इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर ली हूँ। इसका थिकनेस कुछ इस तरह से होना चाहिए, बिल्कुल क्रीम की तरह। अब इसे मैं एक साइड में रखूँगी। इसके बाद चार पीस ब्रेड का स्लाइस लेंगे। swiss roll बनाने के लिए बहुत ही फ्रेश और सॉफ्ट ब्रेड का इस्तेमाल करें। इस तरह से रोल हम लोगों का बहुत ही अच्छी तरह से बनेगा और टेस्टी बनेगा। इसके बाद इसका ब्राउन पार्ट काट कर मैं निकाल दूंगी ताकि रोल बनाने में आसानी हो। ब्रेड का ब्राउन पार्ट निकल चुका है, इसे हम लोग एक साइड में रखेंगे। अभी इसके बाद इस तरह से प्लास्टिक रैप लेंगे। इसके ऊपर ब्रेड के स्लाइसेस को रखेंगे कुछ इस तरह से, एक के ऊपर एक हल्का सा चढ़ाते हुए। इस तरह करने से ब्रेड के स्लाइसेस खुलते नहीं हैं और एक दूसरे से ये चिपके रहते हैं। अब इसके बाद बेलन की मदद से हम लोग इसे दबाते हुए फ्लैट कर लेंगे। आप देख सकते हैं जहाँ पे ज्वाइंट पड़ रहा है वहाँ पे थोड़ा अच्छी तरह से मैं दबा रही हूँ ताकि ये अच्छी तरह से एक दूसरे से चिपक जाए। अब ये फ्लैट हो चुका है। जो बिस्किट का हम लोग क्रीम बनाकर तैयार किए थे उसे इसके ऊपर डालेंगे और इसे चारों तरफ अच्छी तरह से हम लोग लगा देंगे। अगर आपने अभी तक Video को लाइक नहीं किया है तो इसे ज़रूर लाइक करें। यहाँ पे आपको बिस्किट का क्रीम जितना चॉकलेटी दिख रहा है, खाने में भी ये बहुत ही चॉकलेटी लगता है। पता ही नहीं चलता है कि ये बिस्किट का क्रीम है, बिल्कुल चॉकलेट का फ्लेवर आता है इसमें। यहाँ पे क्रीम अच्छी तरह से लग चुका है। अब इसे प्लास्टिक की मदद से कुछ इस तरह से हम लोग फोल्ड करना शुरू करेंगे। इस समय इसे थोड़ा सावधानी से फोल्ड करना होता है। अब इसे प्लास्टिक रैप में कुछ इस तरह से कवर कर देंगे ताकि इसका शेप बिगड़े भी नहीं और बहुत ही अच्छी तरह से ये सेट भी हो जाए। कवर करने के बाद इसे दो घंटे के लिए हम लोग फ्रिज में रखेंगे सेट होने के लिए। ध्यान रखें इसे डीप फ्रिज में ना रखें। दो घंटे इसे रखे हुए हो चुका है। अब ये बिल्कुल अच्छी तरह से सेट भी हो गया है। तो चलिए अब हम लोग इसे प्लास्टिक से निकाल लेते हैं।
अब मैं इसे कट करूंगी। सबसे पहले हम लोग इसके साइड को काट कर निकाल देंगे। इसे काटते समय थोड़ा सा सावधानी से काटें, नहीं तो swiss roll बिगड़ सकता है। वाह, आप देख सकते हैं यहाँ पे swiss roll बहुत ही अच्छी तरह से कट रहा है और इसका लेयर भी बहुत ही अच्छा आया है। तो एक मैं आपको पास से दिखाती हूँ। यहाँ पे swiss roll का लेयर और टेक्सचर दोनों बहुत ही अच्छा आया है। इसी तरह से हम लोग सारे swiss roll को एक एक करके काट लेंगे। आपने देखा है इसे बनाना कितना आसान है, बस तीन चीज़ों से झटपट से ये बनकर तैयार हो गया है। इसका टेस्ट तो पूछिए मत, ये कितना चॉकलेटी लगता है। तो आप भी इसे मेरे तरीके से इस Diwali पर ज़रूर बनाएं और अपना अनुभव कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपकी swiss roll कैसी बनी। अगर आप सभी को Video अच्छी लगी है तो जल्दी से इसे Like कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में इसे शेयर करें। जाते जाते आप मेरे Channel को ज़रूर Subscribe करें। मिलते हैं एक और नई recipe के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.